चार मई 2024 शनिवार के दिन है शनि जयंती और इस दिन आपको एक कटोरी सरसों तेल अपने घर में इस जगह पर रखना है। रातों रात शनिदेव आपके जीवन की निर्धनता को दूर कर देंगे और मां लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में हमेशा धन की वृद्धि होगी। कभी भी आपको अपने जीवन में पैसे को लेकर परेशान नहीं होना पड़ेगा। राधे राधे दोस्तों, देखिए अगर आपको अपने जीवन में अधिक से अधिक धन चाहिए, जल्दी से जल्दी अगर आपको धनवान बनना है तो शनि जयंती का दिन बहुत ही विशेष है, क्योंकि साल 2024 शनि का साल है और शनि की कृपा अगर आपको मिल गई तो आपके जीवन में आप मान के चलिए कि जो भी आपको चाहिए ना सब कुछ आपको शनिदेव दे देंगे। देखिए शनि जयंती का जो दिन होता है यह बेहद कल्याणकारी माना जाता है। इस दिन किए गए उपाय बहुत जल्दी सफल होते हैं और शनिदेव जो हैं यह व्यापार आदि यानी कि जो भी आप काम करते हैं, काम से रिलेटिव कोई भी वर्क आप करते हैं, अपने जीवन को चलाने चलाने के लिए, धन कमाने के लिए उसके स्वामी जो हैं यह शनि देवी हैं। तो जो लोग अपने जीवन में अपने व्यापार को अच्छा करना चाहते हैं, अच्छी नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं, अधिक से अधिक धन जीवन में प्राप्त करना चाहते हैं, उन्हें भी विशेषकर शनि जयंती के दिन यह एक कटोरी सरसों के तेल वाला उपाय जरूर करना चाहिए। देखिए उपाय इतना सरल है कि सिर्फ आपको एक कटोरी तेल अपने घर में रखना है और इस उपाय को करने मात्र से आप अपने जीवन में बड़े बड़े चमत्कार देखेंगे। आप देखेंगे कि आपके जीवन की जो निर्धनता बहुत कोशिश करने से, बहुत उपाय करने से, बहुत कुछ करने से भी दूर नहीं हो रही थी, वह शनि जयंती वाले दिन एक कटोरी सरसों के तेल से दूर हो जाएगी। तो देखिए शनिदेव जो हैं यह न्याय के देवता हैं, न्याय करने का काम शनिदेव का ही है। अगर शनिदेव किसी से प्रसन्न हो जाते हैं तो उसके जीवन में वह व्यक्ति सुख और धन संभाल नहीं पाता है। लेकिन एक तरफ अगर शनिदेव नाराज हो जाए व्यक्ति से या शनि की किसी भी व्यक्ति की कुंडली में शनि की कोई महादशा चल रही है, शनि की साढ़े साती शनि ढैया अगर ऐसा जीवन में व्यक्ति के होता है तो उस व्यक्ति के जीवन में फिर कष्ट और दुख बहुत आते हैं। तो जो लोग अपने जीवन में शनि की ढैया से, शनि की साढ़े साती से, शनि की किसी भी महादशा से भी अगर परेशान हैं, उन्हें भी विशेषकर शनि जयंती के दिन शनिदेव को प्रसन्न न करने का मौका छोड़ना नहीं है। उन्हें भी शनिदेव को उस दिन जरूर प्रसन्न करना चाहिए, क्योंकि शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न भी हो जाते हैं और अगर यह रुष्ट हो जाते हैं तो जीवन में दुख भी बहुत व्यक्ति के पड़ जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले उपाय की कौन सा है। वह सबसे पहला उपाय जो आपको विशेषकर इस बार शनि जयंती वाले दिन जरूर करना चाहिए। तो देखिए जो पहला उपाय आपको बताने जा रहे हैं, इस उपाय को करने से शनि की साढ़े साती शनि ढैया शनि की कोई भी महादशा अगर आपकी कुंडली में है, वह दूर होगी और शनि देव आपसे प्रसन्न न होकर आपको इतना आशीर्वाद देंगे कि आपको अपने जीवन में धनवान बनने से कोई रोक नहीं पाएगा। तो देखिए आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर सरसों का तेल लेना है। अब आपको बता दें सरसों का तेल शनिदेव से क्यों जुड़ा हुआ है, क्योंकि शनिदेव जो हैं इन्हें सरसों का तेल बहुत ही ज्यादा प्रिय है और जो व्यक्ति शनिदेव को सरसों का तेल अर्पित करता है, सरसों के तेल से जुड़ा हुआ कोई भी उपाय कर लेता है, शनिदेव अपने उस भक्त से प्रसन्न होते ही होते हैं, बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, ऐसा आप मान लीजिए। तो देखिए सरसों का तेल आपको एक कटोरी में लेना है। अगर लोहे की कटोरी है तो बहुत ही उत्तम है, वरना आप किसी भी प्लास्टिक में या किसी भी बर्तन में ले सकते हैं। आपको थोड़ा सा सरसों का तेल लेना है और एक आपको सरसों के तेल का दीपक तैयार करना है, है ना। उस सरसों के तेल का जो दीपक आपने लिया है उसके अंदर आपको चुटकी भर काला तिल अगर आपके पास है तो डाल ले, वरना कोई बात नहीं है, है ना। अब आपको क्या करना है, सरसों का तेल और सरसों के तेल का दीपक जो आपने तैयार करा है यह लेकर आपको जाना है शनिदेव के मंदिर में। आपके घर के आसपास जहां भी शनिदेव का मंदिर है वहां पर आप जाएं हैं ना, और शनिदेव को सबसे पहले ये तेल अर्पित करना है और उसके बाद तेल चढ़ाना है, है ना, उनकी मूर्ति प्रतिमा पर। और उसके बाद आपको जो दीपक आप लेकर के गए हैं सरसों के तेल का, वह दीपक आपको जलाना है और शनि देव से आपको क्षमा याचना करनी है, क्योंकि ये दंड अधिकारी हैं, व्यक्ति को दंड देने का काम शनिदेव का ही है। तो बहुत ही उनके चरणों की तरफ आपको देखकर बहुत ही नम्रता, बहुत ही विनम्र स्वभाव के साथ आपको कहना है कि हे शनिदेव, मेरे जीवन के दुख बहुत बढ़ गए हैं, कष्ट बहुत बढ़ गए हैं, मैं अपने जीवन में कर्जे को लेकर परेशान हूँ, धन को लेकर परेशान हूँ, मुझे नहीं पता कि मुझसे क्या भूल चूक हुई है, लेकिन मेरे जितने भी जो भी मुझसे गलतियां हुई हैं उसके लिए मुझे क्षमा कर दें और अपनी कृपा मुझ पर बनाए रखें। अपनी कृपा ऐसी मुझ पर कर दें कि मैं अपने जीवन में सुख को प्राप्त करूं, धन को प्राप्त करूं, कभी भी अपने जीवन में मैं निर्धनता का सामना ही ना करूं, ऐसी प्रार्थना कर लेना। शनिदेव को सरसों का तेल अर्पित कर देना, एक दीपक जला देना, बड़े से बड़ा शनि दोष भी आपके कुंडली से, आपके जीवन से दूर हो जाता है जब भी आप शनिदेव को सरसों।
का तेल अर्पित करते हैं। देखिए, शनिवार का दिन तो बहुत उत्तम होता ही है और शनि जयंती तो बहुत ही उत्तम है, तो यह उपाय आप जरूर करें। आप देखेंगे कि बहुत जल्दी आपके जीवन में सुख आएगा, धन आएगा, सुख समृद्धि आपके घर में बढ़ती चली जाएगी। तो पहले उपाय की बात कर ली, अब जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरे उपाय की, जो कि आपको शनि जयंती वाले दिन विशेष कर करना है। तो देखिए, शनि देव ने स्वयं कहा है कि जो व्यक्ति हनुमान जी की पूजा करेगा कभी भी शनि दोष उस व्यक्ति को परेशान नहीं करेगा, कोई शनि दोष उस व्यक्ति को नहीं लगेगा। कहने का मतलब है कि अगर शनि की वजह से आपके जीवन में कोई भी महादशा है, उसकी वजह से आपके जीवन में धन की कमी है। देखिए, बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जिन्हें पता भी नहीं होता है कि उनकी कुंडली में शनि की साढ़े साती चल रही है, शनि की कोई महादशा चल रही है, है ना, या कोई भी कुछ भी ऐसा चल रहा है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है और बहुत सारे लोगों को जानकारी होती है। तो अगर आपको कुछ नहीं भी पता है और फिर भी आप उपाय करते हैं, चाहे आपकी कुंडली में शनि दोष है या नहीं है, तो कहने का मतलब यह है कि जब भी आप उपाय करेंगे आपको इसका आशीर्वाद ही मिलेगा, इसका आपको फल ही मिलेगा। बहुत अच्छा कि आप देखेंगे कि शनिदेव की कृपा से आपके जीवन की जो निर्धनता है, चाहे वो किसी भी वजह से है, वो दूर होगी और आपके जीवन के सारे कष्टों को शनिदेव दूर कर देंगे। क्योंकि शनिदेव जो है ये न्याय के देवता तो हैं ही, और अगर ये किसी से प्रसन्न हो जाते हैं ना, तो उस व्यक्ति के घर में उसके जीवन में फिर किसी चीज की कमी नहीं रहती है। वो व्यक्ति जो भी अपने जीवन में ता है ना, हर प्रकार का सुख उस व्यक्ति को अपने जीवन में मिलता है। तो आपको करना क्या है, एक दीपक यहाँ पर आपको तैयार करना है। अब दीपक आप चमेली के तेल का भी ले सकते हैं और आप सरसों के तेल का भी ले सकते हैं, है ना। सरसों के तेल का मान लीजिए आपने एक दीपक लिया, उसके अंदर आपको दो फूल वाली लौंग डालनी है और यह दीपक आपको हनुमान जी के मंदिर में जलाना है। शनिवार के दिन शाम के समय में, शनि जयंती जिस दिन है, देखिए जो लोग शाम के समय में उपाय नहीं कर सकते, जिनके पास टाइम नहीं है, वह लोग यह उपाय सुबह में करेंगे, वरना यह उपाय आपको शाम के समय में ही करना है। तो जब भी आप हनुमान जी की पूजा शनिवार के दिन करेंगे, इतना आप मान लीजिए कभी भी आपको शनि दोष परेशान नहीं करेगा। शनिदेव आपसे हमेशा प्रसन्न रहते हैं। जब भी आप हनुमान जी की पूजा करते हैं या महादेव का पूजन करते हैं। तो चलिए जल्दी से बात कर लेते हैं अब अपने लास्ट उपाय की। एक कटोरी सरसों का तेल आपको अपने घर में किस जगह पर रखना है, उपाय को कैसे करना है और कैसे यह एक कटोरी सरसों का तेल रातों रात आपके भाग्य को चमका देगा, आपकी सोई हुई किस्मत को जगा देगा।
और निर्धनता गरीबी आपके जीवन से हमेशा के लिए दूर हो जाएगी और शनिदेव आपको अपने जीवन में इतना सुख देंगे कि आप देखेंगे कि आपके जीवन में हर तरफ से हर जगह से सुख आएगा, धन आएगा, समृद्धि आपके घर में बढ़ती चली जाएगी। तो देखिए, हमने पहले ही बताया कि सरसों का तेल शनिदेव को बहुत ही प्रिय है। जिस तरह से उन्हें काला तेल, काले उड़द है ना, ये चीजें प्रिय हैं, सरसों का तेल शनिदेव को सबसे ज्यादा प्रिय होता है। तो आपको एक कटोरी में सरसों का तेल लेना है और यह तेल आपको अपने घर में रखना है। रखने का मतलब है एक कटोरी सरसों का तेल लेंगे, अपने घर में थोड़ी देर उसे रखेंगे हैं ना, और उसके बाद आपको इस सरसों के तेल में से जितने भी सदस्य हैं आपके घर में सभी को इस सरसों के तेल को लगाना है, अपने हाथों पर लगाना है और आपके पैर के जो नाखून हैं हैं ना, आपके पैर के नाखूनों पर, सारे नाखूनों पर आपको थोड़ा थोड़ा सा सरसों का तेल लगाना है। देखिए, घर में जितने भी सदस्य हैं, एक दो तीन चार जितने भी सदस्य हैं, अगर सभी ये उपाय कर लेते हैं, सभी इस दिन अपने हाथों पर थोड़ा सा सरसों का तेल लगा लेते हैं, थोड़ा सा पैर के नाखूनों पर लगा लेते हैं, शनि जयंती जिस दिन है है ना रात के समय में, तो इससे होता क्या है कि आपकी कुंडली में शनि की अगर कोई भी महादशा है वो ठीक होती है, शनिदेव आपसे प्रसन्न होते हैं और रातों रात आपका भाग्य जो आपका साथ भी नहीं दे रहा होता है ना, जो आपकी किस्मत में भी नहीं लिखा होता है वो भी आपको शनिदेव दे देते हैं। तो बहुत ही विशेष और उत्तम उपाय है। सरसों का तेल तो सभी के घर में होता है और यह उपाय सभी लोग अपने घर में बहुत आसानी से कर सकते हैं। तो इस बार शनि जयंती पर ये उपाय आप जरूर करें और अगर आप कर सकें तो इस दिन अपनी छत पर पक्षियों के लिए आप कुछ ना कुछ खाने के लिए जरूर डालें और थोड़ा सा पानी की व्यवस्था कर दें, क्योंकि अगर मान लीजिए कोई भी एक ऐसी चिड़िया आ गई जिसका रंग काला है और काले रंग की चिड़िया ने अगर वो दाना खा लिया तो शनिदेव इतना आशीर्वाद आपको दे देंगे कि आपकी आने वाली सात पीढ़ियों को भी कभी धन कम नहीं पड़ेगा। तो बहुत ही विशेष और उत्तम उपाय हमने आपको बताए हैं। यह उपाय आप इस बार शनि जयंती पर, जो कि शनिवार के दिन है, जरूर करें। आपके जीवन में हमेशा सुख समृद्धि बढ़ती जाएगी। तो हमेशा की तरह आपको हमारी वीडियो को लाइक करना है, चैनल को Subscribe करना है और कमेंट सेक्शन में जयकारा लगाकर जाना है। आपको आज हर हर महादेव लिखना है।